What is up guys, welcome back to another game play video of Minecraft. तो जैसा कि आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हम लोग गए थे एक केव में माइनिंग करने के लिए, मतलब हमें गोल्ड डायमंड ढूंढना था। और भाई साहब इतनी हाइट से गिरा हूँ ना भाई मैं कि डायरेक्ट निपट ही गया। और अपने पास जितने भी टूल्स थे, जितने भी आइटम हमने जमा किए थे, सबका सब चला गया। तो आज मैं आया हूँ एक माइन में और देखो बगल में ही मेरे गोल्ड पड़ा हुआ है भाई साहब, लेकिन मैं ये गोल्ड ले नहीं सकता क्योंकि मेरे पास टूल्स नहीं है। कोई नहीं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आप वीडियो को एक like और चैनल को subscribe कर लो। मेरे को ये कलेक्ट करने के लिए भाई आयरन की पिकेक्स चाहिए रहेगी और आयरन तो मेरे पास है नहीं भाई यार। चलो आगे देखते हैं, अगर माइन में कहीं मिल गई तो ठीक है, वरना तो भाई जाना पड़ेगा कहीं केव वगैरह में माइनिंग के लिए। अबे इसको तोड़ के फायदा ही क्या है। कोई नहीं, निकलते हैं आगे भाई। अंधेरी गली, टॉर्चेस लगा लेता हूँ भाई। ओके एक और रास्ता है भाई साहब, मस्त है यार, बड़ा सा। अबे भाई ये क्या बना रखा है भाई, मैं तो गिर के, ओके गिर ही गया, ठीक है। आगे आगे एक आधी चेस्ट मिल जाए ना तो मज़ा आ जाएगा भाई, लेकिन पूरी खाली लग रही है भाई मैं। अबे तेरे को थोड़ी बुलाया मैंने। अबे भाई निकलो इधर से, निकलो निकलो निकलो। तो अपने ट्री हाउस पे वापस आ गया हूँ देखने के लिए कि भाई अपने पास आयरन वगैरह है क्या कुछ। प्लीज़ कुछ तो हो भाई, मैं किससे बनाऊँ यार टूल्स। अबे भाई वुड के बनानी पड़ेगी, फिर से स्टोन वगैरह कलेक्ट कर। अबे भाई सब कुछ दोबारा से कलेक्ट करना पड़ेगा भाई नीचे केव में जाके। ओके तो कोई नहीं, वुडन टूल्स ही बना लेते हैं, एक पिकेक्स बना लेते हैं वुड की और स्वॉर्ड बना लेते हैं क्योंकि भाई मॉब आएंगे तो उनसे फाइट करने के लिए लगेगा। तो ओके मेरे हिसाब से इतना इनफ है। मेरे पास फूड है, स्वॉर्ड है और टॉर्चेस भी है ही। तो निकलते हैं फटाफट अपने ट्री हाउस से किसी केव की तरफ। और पीछे वाली साइड पर ही है वो वाला केव जहाँ पर मैं मरा था लास्ट टाइम, मतलब फॉल डैमेज मिल के निपट गया था मैं। ये आगे है थोड़ी बड़ी सी खाई भाई, बड़ी खतरनाक सी, ये वाली, ये देख रहे हो। अबे भाई कतई इतना ऊंचा बना रखा है ना। ओ भाई इधर ही इधर ही आधे से ज़्यादा डैमेज मिल जाता है, नीचे पहुंच के मिलता हूँ। ओके यहाँ पर थोड़ा सा कोल है, कोल ले लेते हैं, कोल अपने काम आएंगे और टॉर्चेस बनाने के, और स्टोन भी थोड़ा बहुत ले ही लेता हूँ, है ना। ओके तो टॉर्चेस बना लेते हैं फटाफट से। स्टिक्स है अपने पास, कोल है अपने पास, टॉर्चेस बन जाएंगे अच्छे खासे। अब नीचे उतरते हैं फटाफट। भाई बहुत ही गहरी सी खाई है, देखो पहले भी टॉर्चेस मेरे लगे हुए हैं इसी रास्ते से, इसका मतलब मैं गया था लास्ट टाइम भी। ओबे अबे कहाँ गिर गया मैं, इधर से ही निकलते हैं।
ओके तो देखते हैं यहाँ क्या मिलने वाला है। वैसे मेरे टॉर्चेस होंगे ना इधर, मैंने लास्ट टाइम लगा के गया तो था शायद से, बट बहुत कम थे यार मेरे पास भी। अबे दो दो क्रीपर एक साथ आ रहे हैं भाई, निकलो इधर से, जल्दी निकलो भाई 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 भाई, फूट गए तो मैं निपट जाऊंगा भाई, कुछ नहीं है मेरे पास आर्मर वगैरह। अबे यार एक तो अंधेरा इतना होता है इन केव्स में ना, अबे जगह है नहीं जाने की कहीं पे। अबे भाई चारों तरफ से बंद है, एंडरमैन, एंडरमैन ना मार दे भाई मेरे को। ये केव से निकलता है भाई, इधर कुछ भी नहीं है। तो ये जगह है मेरे ट्री हाउस के बिल्कुल पीछे, और देख पा रहे हो आप कितनी ज़्यादा हाइट पर है ये। अच्छा हाइट तो इधर दिखेगी ना, मतलब देख रहे हो ये कितने ऊंची ऊंची पहाड़ियों पे बनाया भाई मैंने अपना घर। तो देखते हैं नीचे पीछे के साइड पर कहीं पर कुछ मस्त जगह माइन वगैरह मिल जाए बढ़िया सी। भाई आयरन नहीं मिल रहा बताओ, मतलब आयरन मिल रहा है तो मैं टूल्स नहीं लेके जा रहा हूँ, टूल्स लेके जा रहा हूँ तो कुछ मिल नहीं रहा मेरे को। ये क्या, क्या ही सीन है, मतलब क्या ही बोला जाए। अबे यार भाई क्या हाइटों से गिर रहा हूँ मैं। पीछे कोई अच्छा सा village भी नहीं है यार आसपास मेरे कोई। ओके ऊपर कोई तो माइन जैसी जगह लग रही है। अब ये, अबे यार ये भी अजीब सी लग रही है, पूरा अंधेरा ही अंधेरा है भाई। ये क्या जगह है, ज़्यादा बड़ी लग नहीं रही मेरे को, पता नहीं क्यों। ये भी छुटकू सी माइन लग रही है जहाँ पे कुछ नहीं। अबे ये क्या खाई सी बनी हुई है भाई। अबे भाई बच गया मैं, अच्छा हुआ ज़्यादा नीचे तक के नहीं था ये, वरना तो मैं निपट जाता भाई हाइट से ही। चलो कोई नहीं, निकलते हैं नीचे भाई ब्रेड खाते खाते। अजीब ही हेल्थ कम हो जाती है भाई हाइट से गिर। अबे यार ये और ऊपर जा रहा है, ख़त्म हो गई है केव यहीं पर भाई। क्या ही फालतू माइन थी ये। अबे भाई कोल के अलावा कुछ नहीं है क्या इधर? अबे भाई तो ओके इस बार ज़्यादा कुछ नहीं, मेरे को यहाँ से कुछ टूल्स लेने हैं, एक आयरन का पिकेक्स बनाना है, सॉरी सॉरी स्टोन का पिकेक्स बनाना है और कुछ टॉर्चेस बनाने हैं। वैसे मैं बाहर भी बना सकता था बट मेरे को इस बार जाना है किसी village में, मतलब village में ज़्यादा चांसेस है यार ये सब चीज़ों के मिलने के, अलग अलग टूल्स और ये सब चीज़ें। तो चलो निकलते हैं, कोई नहीं, और कोई टूल तो बनने वाला है नहीं, निकलते हैं इधर से फिर फटाफट से। सामने की तरफ जाकर देखता हूँ शायद उधर कोई village मिल जाए यार। अभी तक के कोई village में कैसे नहीं गया मैं, ये समझ में नहीं आ रहा मेरे को तो। ओके यहाँ पे अबे पम्पकिन वगैरह पड़े हुए हैं कुछ। पम्पकिन अपन खा सकते हैं क्या डायरेक्ट, या इससे कोई चीज़ बनती है? मेरे हिसाब से तो कोई काम का नहीं है। अबे यार क्रीपरों को दिन में भी चैन नहीं है क्या? वैसे क्राफ्टिंग टेबल रख लेता हूँ इस बार साथ में, मेरे शायद से काम आए गए, आना तो चाहिए यार।
ओके तो यहाँ पर एक रुइन पोर्टल है और ऑब्वियसली यहाँ का गोल्ड मैं बिल्कुल भी नहीं ले सकता। भाई यहाँ पे चेस्ट भी होती थी ना एक, चेस्ट में भी यार मिल जाए आयरन वगैरह कुछ। भाई अगर चेस्ट में अब यार ये डैमेज अलग देता है भाई। चेस्ट किधर साइड में है इसकी? ओके सामने ही पड़ा हुआ है चेस्ट और देखते हैं इसके अंदर। अबे भाई एक गोल्ड की शवल पड़ी हुई है भाई बस, और एफिशिएंसी थ्री है, अच्छा है बट यार इससे क्या होगा, गोल्ड से गोल्ड माइन करूँ क्या मैं? अबे भाई निकलते हैं यार इधर से, ये तो कुछ फ़ायदा नहीं, नेक्स्ट टाइम तोड़ लेंगे इसको। ओके तो ये रहा village जिसे मैं इतनी देर से ढूंढ रहा हूँ भाई, और वो भी रात को जाके मिला है। इधर मॉब होंगे पक्का, क्रीपर वगैरह भाई फोड़ देंगे मेरे को। चलो फिर तलाशी स्टार्ट करी जाए या कल करे भाई। यहाँ पे अच्छा खासा खाने के लिए भी फूड पड़ा हुआ है भाई। अंदर पहले चेस्ट देख लेते हैं, इसके अंदर चेस्ट होता था ना। अबे खुल जा गेट, ओके बंद भी हो जा, तो ऊपर होता है शायद से। तो ओके आज की इस वीडियो में इतना ही, हम एक्सप्लोर करेंगे इस village को नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो एक like ज़रूर से करना और चैनल को subscribe कर लो, INSTAGRAM पे फॉलो कर लो अगर नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तब तक के लिए good bye, thanks for watching.